एक साहब थे, बहुत मशूर वाक्या है, बहुत गुरुबत में रहते थे, बहुत गुरुबत में, कभी पेट भर के खाना नहीं खाया था एक दिन वो अपने बिस्तर पे बैठे वे थे, तो उनके पास एक फरिष्टा आ गया, उन्होंना पुझा, आप को आँ कहते हैं, मैं रिजक तक्सीम करता हूं लोगों में सिरुफ दोर के बादे जब बात हो सकती थी, उन्होंना का, मेरी जिंदगी में कितना रिजक है, और कितना रिजक है, उसने का, तुमारे जिंदगी में सिर्फ दस रोटिया हैं बस, अब पूरी जिंदगी अब दस रोटिया हैं, तुमारे रिजक इसके बाद नहीं है, उस अगर वो दस रोटियां दे दी तो उसके बाद कुछ नहीं है तो में जिन्दगी में, हतम, बस इतना ही रदस है, उसने का मुझे दे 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 मैं जानू मेरा काम जाने में आखरी खुआईश पूरी हो जाएगी मेरा रोटियां, उन्होंनों दस रोटियां दे दी और चले कुछ दून बाद इनका इनका नटकाल हो जागा, कुछ भी ने बचेगा इनके बाद, चंद माह बाद एक दफ़ा गुदर रहे थे वहां से, उन्होंनों ने सोचा कि मैं इसका हाल देखूं कि वो अब तक तो मर गया होगा, उन्होंनों देखा तो उसके घर के बाहर लोग उन्हें हैरत उने पूछा, कि भाई तुम्हें जो दस रोटियां जिंदगी में आखरी थी, ये रिजग कहां से आ गया, उसने का यार, तुम जो दस रोटियां देखे गए, मैंने दो रोटियां तो खा सका, बागे आठ नहीं खा सका, मैंने वो आठ रोटियां लोगों मे बाट दी, जब बाट दी, अल्ला की रहा में बाट दी, अल्ला किसी का कर्द नहीं रखता, वो आठ असी होके मेरे पास आगए बाद में, खाना आने लगा, कहां से आ रहा था मुझे नहीं पता, रिजग कहां से आ रहा था, मैं वो जितना रिजग आता था, मैं अपना खा लोगों को, अगर आपको जानते हैं, लोगों में बाट दीजिए, अगर आप पैसे से जादा हैं, आपके जरूर से जादा हैं, बाट दीजिए, दे दीजिए, लोगों को रास्ता दे दीजिए, ये जो अक्तर गाड़ी में आप जा रहे होता हैं, पीछे से हौरान दे रहा ह यह एक बहुत बड़ी चीज है जिसे कहना चाहिए ना कभी भी आप देखें कि आप डिप्रेशन ना शिकार नहीं होंगे जब आप देना शुरू कर देते हैं तो आपकी निजबत अल्दा ताला से जोड़ जाती है फिर आपको भी परेशान और डिप्रेस्ट नहीं रहते ज इतना जादा आप देने वाले बनेंगे इतना जादा आपके जिंदगे में खुश्याना शुरू हो जाएंगे आप टै कर लें कि हर महीने कुछ ना कुछ नहीं तो अपने घर के बाहर एक बरतन में थंडा पानी कुछ दाल या चावल या बाजरा आप बाहर रख दें जहा को एक आदत बना ले अपनी फिर आप देखिए आप कहां ते कहां पहुंचते हैं